बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना लेक्चर नंबर थ्री। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, ठीक है। और ये हमारा सारा लेक्चर होगा Containers पे कि विंडोज़ के Containers क्या होते हैं, ठीक है, किस तरह काम करते हैं, उनको इंस्टॉल करेंगे Containers को, डॉकर के बारे में देखेंगे, डॉकर क्या चीज़ है कंटेनर के अंदर, और हम एक आई I S का रोल या इंस्टॉल करेंगे अपने विंडोज़ कंटेनर के अंदर एंड देखेंगे कि उसका इम्पैक्ट क्या होता है, वो इंस्टॉल कैसे होती है इमेज, वो एक्सेस कैसे होती है, इसका फ़ायदा क्या है, डिफरेंट चीज़ें हम आज discuss करेंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज की लेक्चर की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन जो माइंड में आता है, containers, what is containers, ठीक है। तो containers are virtual environment that share the kernel of host O S but provide user space isolation. Simple words में कि कंटेनर एक ऐसा वर्चुअल एनवायरनमेंट है जो कि आपके बेस ओ एस को यूज करता है, उसको शेयर करता है, ठीक है, लेकिन आइसोलेशन के साथ आपको डाटा प्रोवाइड करता है, ठीक है। So they provides an ideal environment in which an app can run without affect the rest of the user mode components of the O S and without other user mode components affecting the app. तो जब आप इस एनवायरनमेंट को क्रिएट करते हैं तो ये एक ऐसा एनवायरनमेंट बन जाता है कि जो आपकी बेस ओ एस को शेयर करता है, लेकिन ये आपके घर के मतलब उस ओ एस के अंदर मौजूद डिफरेंट जो बाकी चीजें रन कर रही होती हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करता, बल्कि उनके उनसे आइसोलेट होके रहता है, ठीक है। Using container, developer can create and test app quickly an isolation environment while using only a few O S resources. सबसे बेस्ट इसका ये है, फॉर एग्जांपल इसकी मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ आपको। अगर एक डेवलपर है, ठीक है, और डेवलपर कोई ऐप डेवलप कर रहा है, ठीक है, अब उसने वो ऐप जो डेवलप की है that is developed for nano server या that is developed for Windows core server, या वो है इसी एनवायरनमेंट की जिस एनवायरनमेंट में वो काम कर रहा है, मतलब बेस ओ एस उसका विंडोज टेन है, है इसी की, लेकिन वो चाहता है कि जब ये ऐप रन करूं मैं तो इसको बिल्कुल आइसोलेट करके रन करूं, ताकि इसके अंदर जो बग्स हैं या इसके अंदर कोई इशू है या कोई आ, कुछ मसला है या जो भी है वो मुझे क्लियरली सेपरेट होके दिखाई दे, ताकि मेरी जो अंदर से एक क्या कहते हैं आ, जो डाउट होता है वो ख़त्म हो जाए कि ये मसला मेरे ओ एस का तो नहीं है, ठीक है, या ये मसला कोई और तो नहीं है जो इस पर इफेक्ट कर रहा है। तो अब इसके लिए डेवलपर या एक बंदे को आम इंसान में ज़िंदगी में क्या करना चाहिए, वो क्या करता है कि वो या तो एक फिजिकल मशीन अलग लेता है, उसके ऊपर पूरा ओ एस इंस्टॉल करता है और उसके ऊपर अपनी वो ऐप रन करता है। जब से वर्चुअल एनवायरनमेंट आया है वो फिजिकल सिस्टम खत्म हो गया। अब हम क्या करते हैं, अब हम एक वी एम बना देते हैं, वो वी एम पे जाता है, वी एम पे विंडोज इंस्टॉल करता है, ऐप इंस्टॉल करता है और अपनी ऐप को रन करके देख लेता है। अब इन दोनों केसेस में रिसोर्सेज यूज हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल ऐप आपकी रिसोर्स लेती है for example one G B RAM, लेकिन जब आप ओ एस इंस्टॉल कर देंगे और सब चीजें आपने कॉन्फ़िगर प्री कॉन्फ़िगर्ड, वो तो उसकी बेस रिक्वायरमेंट है ना, वो तो आपने करनी करनी है। वो जब करेंगे तो उसकी भी कोई यूटिलाइजेशन होगी, दो जी बी तीन जी बी कुछ स्टोरेज लेगा, और उसके बाद आप इंटर उसके बाद आप उसके ऊपर अपनी ऐप इंस्टॉल करेंगे जो कि one G B plus RAM और लेगी। इससे आपके रिसोर्सेज बहुत यूज होते हैं। तो क्या किया जाता है, माइक्रोसॉफ्ट ने एक नई चीज ईजाद की है, Containers. Containers क्या करते हैं, वो कहते हैं कि ऑलरेडी फॉर एग्जांपल आपके पास विंडोज टेन का एनवायरनमेंट है या सर्वर दो हज़ार सोलह का एनवायरनमेंट है, आप यूज कर रहे हैं, वो चाहे वी एम है चाहे आपकी फिजिकल मशीन है, आप यूज कर रहे हैं, और अब आपको एक ऐप टेस्ट करने की जरूरत है। तो रादर देन आप एक वी एम क्रिएट करें और सब कुछ उस पर डालें, आप एक अपने ही सिस्टम में कंटेनर क्रिएट कर लें जो कि बिल्कुल आइसोलेट होगा और considered as a virtual machine होगा, लेकिन वो आपकी बेस इमेज जहां मतलब विंडोज सर्वर दो हज़ार सोलह पे काम कर रहे हैं या विंडोज टेन पे काम कर रहे हैं, उस बेस इमेज के ड्राइवर्स वगैरह यूज करेगा। उसका फायदा उसे क्या होगा कि वो चीजें उसे दोबारा प्री इंस्टॉल नहीं करनी पड़ेंगी और उसकी यूजेज बहुत माइनर रह जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब जब बारी आती है विंडोज कंटेनर इंस्टॉल करने की, तो आप इसको दो तरह इंस्टॉल कर सकते हैं। पहला इंस्टॉल आप कर सकते हैं फिजिकल विंडोज सर्वर पे, चाहे वो विंडोज टेन हो या विंडोज सर्वर दो हज़ार सोलह हो, फिजिकल सिस्टम आपके पास मौजूद है, आप उस पर कंटेनर इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरा क्या होता है, हाइपर we containers. आप इसको as a hyper V V M भी बना सकते हैं, ठीक है, Containers को। अच्छा, ये दो चीजें हो गई, ठीक है। Using container has multiple benefits बता चुका हूँ। रिड्यूस ओ एस साइज, जाहिर बात है ओ एस का साइज यूज नहीं होगा। You must fewer operating system which is run into fewer potential security risk, reduce O S size, improvement scalability. आपको एक ही ओ एस मैनेज करना है और उसके ऊपर आप डिफरेंट Containers को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब अगला क्वेश्चन है कि how containers work. ये तो हमने पढ़ी उसकी डेफिनेशन। Containers वर्क कैसे करते हैं? वर्क क्या करते हैं? A container is a logical environment created on a computer where an application can run. Container एक लॉजिकल एनवायरनमेंट है। लॉजिकल हमेशा वो चीज होती है जो आपको नजर नहीं आती, जो कि आपने बनाई होती है, जो कि फिजिकली कहीं एग्जिस्ट नहीं करती। वी एम हमारी लॉजिकल है, ठीक है। उसके बाद हम जो रिसोर्सेज उसको साइन करते हैं वो लॉजिकल है। वी एम को हम जो रैम देते हैं लॉजिकल देते हैं, सी पी यू देते हैं लॉजिकल देते हैं, हार्ड ड्राइव लॉजिकल देते हैं, क्योंकि ये सारी एक्चुअली बेस पे एग्जिस्ट नहीं कर रही, हमने अपने फिजिकल से शेयर की हुई है, ठीक है। तो एक लॉजिकल एनवायरनमेंट है जो हम देते हैं। The container and its gets application are abstract from the underlying host computer hardware resource. मतलब कि जो underlying computer hardware resources हैं, फॉर एग्जांपल इस वक्त मैं अपने लैपटॉप पे बैठा हूं और मेरे पास विंडोज टेन इंस्टॉल है, तो ये जो मेरे विंडोज टेन के रिसोर्सेज हैं ये यूज होंगे, ठीक है। और इन विंडो टेन के रिसोर्सेज के ऊपर अगर मैं विंडोज कंटेनर इंस्टॉल करता हूं तो मेरे यही विंडोज टेन के ड्राइवर और ये जो सी के अंदर प्रोग्राम फाइल्स एंड विंडोज की फाइल्स, सिस्टम थर्टी टू की फाइल, वो यही यूज करेगा, इन्हीं को अपनी बेस इमेज बना के यूज करेगा। तो उसको रिपीटेशन की जरूरत नहीं है, जो कि आपको आइसोलेटेड कर देगी आपके इस एनवायरनमेंट से, प्लस आपके प्रोसेसर, मेमोरी, स्टोरेज, जो मर्जी आप इसको कह लें, उसकी आपको रिसोर्सेज कम हो जाएंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि containers are barely similar to V Ms, बिल्कुल राइट है, ठीक है, वीएम्स की तरह के ही होते हैं। हमें यही समझ आती है कि यार अच्छा तो वीएम भी तो यही करती है, वीएम भी तो आइसोलेटेड एनवायरनमेंट बनाती है, वीएम भी तो एक बेस ओएस पे ही इंस्टॉल होती है और बेस ओएस को यूज करती है, लेकिन वो रन कर रही होती है। तो what is different between containers and V M? तो कहते हैं कि V Ms container do not rely on a separate hypervisor layer, ठीक है। Instead container are supported by the underlying operating system which is traditionally Linux that are increasingly supported by non-Linux operating systems such as Windows Server and Mac O S. कहता है ये वीएम्स की तरह के ही होते हैं, लेकिन वीएम की तरह, ठीक है, जैसे वीएम करती हैं, वीएम क्या करती हैं, वीएम को एक हाइपरवाइजर की लेयर चाहिए होती है, ठीक है, उसके ऊपर वो रन होती हैं, चाहे वो ई एस एक्स आई हो, हाइपर we हो, कुछ भी हो। लेकिन Containers को हाइपरवाइजर की लेयर नहीं चाहिए, वो फिजिकल आपको यूज कर लेगी। ट्रेडिशनली जो पहले यूज होते थे कंटेनर वो लाइनक्स में यूज हुआ करते थे, लेकिन अब सपोर्ट इन्होंने नॉन लिनक्स विंडोज वगैरह को भी कर दिया। अच्छा, container share the same O S kernel which eliminates the need to install a separate O S instance for each container. कि सेम ओएस यूज करती है, मुझे एक एप्लीकेशन रन करने के लिए सेपरेट वीएम बनाने की जरूरत नहीं है। पहले मुझे जरूरत होती थी सेपरेट वीएम बनाने की। मुझे अगर कहा जाता था कि यार ये एप्लीकेशन है एक, फॉर एग्जांपल हमने डेवलप की है A B C dot com और अब हमने इस एप्लीकेशन को टेस्ट करना है, तो क्या करते थे हम, एक वीएम बना के देते थे ना उसको। वीएम के ऊपर C P U, RAM, hard drive, Windows install, कौन सी करनी है, टेन करनी, बारह करनी, जो भी करनी करके प्रोवाइड करते थे। वो दस पंद्रह मिनट में अपनी वीएम अपनी एप्लीकेशन को टेस्ट करता था, बाद में स्क्रैच कर देते थे। टाइम टेकिंग था, रिसोर्स यूज करता था। अब क्या होता है, आपको कहता है यार मुझे अपनी A B C dot com test करनी है, ठीक है, तो मैं करता हूँ, मैं उसी की मशीन पे या उसको एक मशीन दे दूंगा, उस मशीन पे उसको खुद पता होगा मैंने कौन सी कमांड चलानी है, वो सिंपल दो तीन कमांड्स चलाएगा और उसको एक बिल्कुल न्यू फ्रेश एनवायरनमेंट मिल जाएगा जिसको वो अपना यूज कर सकता है। जब उसने यूज कर लिया उसको स्टॉप करे, उसको शट डाउन कर दे। Containers are specially design for application testing, specially apps वगैरह उनके टेस्ट करने के लिए, ठीक है। अच्छा, जब हम कंटेनर की बात करते हैं तो कंटेनर images बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिस तरह हम विंडोज इंस्टॉल करते हैं तो विंडोज की इमेजेस चाहिए, ठीक है। कंटेनर के अंदर भी आपके पास इमेजेस होती हैं जो आप कंटेनर की रिपोजिटरी से लेते हैं, आइदर वो आप लोकल आपने मैनेज की हो, पब्लिक या प्राइवेट। पब्लिक जो क्लाउड पे अवेलेबल है हम वो एक्सेस करते हैं, वहां से कंटेनर इमेज उठाते हैं। विंडो सर्वर कोर उठा लो, विंडो सर्वर, नैनो सर्वर, जो मर्जी आप कंटेनर्स की इमेज वहां से उठा सकते हैं, ठीक है।
लेकिन जब आप इमेज को कॉपी कर लेते हैं तो उसको इंस्टॉल करने के लिए आपके लोकल सिस्टम पे आपको एक एनवायरनमेंट चाहिए जिसको कहा जाता है डॉकर, जिसके बारे में हम आगे जाके पढ़ते हैं। सबसे पहले समझते हैं हम Containers और वीएम्स के दरमियान डिफरेंस क्या है। <clears throat> जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपके इस टाइम लेफ्ट साइड पे आपके पास एक सर्वर है, सर्वर के ऊपर आपने होस्ट किया हुआ है और उसके ऊपर आपने हाइपरवाइजर इंस्टॉल किया हुआ है। हाइपरवाइजर ये आपका हाइपर we है, ठीक है। अगर यहाँ हाइपर we ना हो तो होस्ट निकाल के आप E S X I consider कर लें। अब यहाँ आपके पास तीन ऐप्स चल रही हैं, ठीक है, जो कि टेस्टिंग में है। उन तीन ऐप्स को चलाने के लिए मुझे क्या चाहिए, गेस्ट ओएस कंप्लीट। तो मुझे तीन जगह विंडोज इंस्टॉल करनी पड़ी, तीन वीएम्स क्रिएट करनी पड़ी, तीन लाइब्रेरीज बनानी पड़ी और फिर तीन एप्लीकेशन मैं होस्ट कर सका, which is मतलब बहुत बड़ा ये वर्कलोड है मेरे इस टाइम हाइपरवाइजर पे, और जिसकी रिक्वायरमेंट सिंपल ये तीन वीएम्स को रन करना है। अब जब इसके मुकाबले में मैं डॉकर्स और विंडोज कंटेनर की बात करता हूं तो वहां मुझे एक सर्वर चाहिए, उसका होस्ट चाहिए, उस होस्ट के ऊपर मैं डॉकर्स या Containers अपने डिफरेंट बना लूंगा। जैसे मैंने यहाँ दो Containers बनाए हुए हैं और एक कंटेनर पर चार ऐप्स चल रही हैं, दूसरे पर दो ऐप चल रही हैं और ये दोनों आइसोलेटेड हैं, ठीक है। तो ये सिंपल आपकी आपस में आइसोलेशन हो गई एक तो, ठीक है। ये एक अलग ऐप है, इसके लिए ओएस इसका बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, इसके लिए इंडिपेंडेंट है। कोई भी चेंजेस मैं यहाँ करता हूँ, चाहे ओएस लेवल पे करता हूँ, वो इस पे रेप्लिकेट नहीं होगा, और इन पे करता हूँ तो वो इस पे रेप्लिकेट नहीं होंगे, और अपने बेस ओएस पे मैं कुछ भी करता हूँ तो वो इन सब पे रेप्लिकेट नहीं होगा, ठीक है। तो ये Containers का मेन कॉन्सेप्ट है कि आप अपनी एप्लीकेशन को आइसोलेटेड कर सकते हैं। मतलब इसको सिंपल वर्ड्स में जो मैं अगर अपने समझने के लिए उसका नाम रखा हुआ, मैंने रखा हुआ है एप्लीकेशन वर्चुअलाइजेशन, कि हम एप्लीकेशंस को वर्चुअलाइज कर रहे हैं। यहाँ हम अपने गेस्ट को वर्चुअल, अपने ओएस को वर्चुअलाइज करते थे कि ओएस हमारे अलग अलग होते थे, यहाँ हमारी एप्लीकेशंस वर्चुअलाइज्ड हो गई हैं कि एप्लीकेशंस का जो एनवायरनमेंट है वो हमने लॉजिकल क्रिएट कर दिया है जिनके नीचे कोई होस्ट है ही नहीं। जिस तरह यहाँ हम गेस्ट को विंडोज को वर्चुअलाइज करते थे जिनके नीचे कोई फिजिकल एनवायरनमेंट ही नहीं होता था, लेकिन उनके लिए होता था। इसी तरह इन ऐप्स के लिए भी नीचे कोई फिजिकल ओएस नहीं है, लेकिन इनको यही पता है कि इनके नीचे कोई फिजिकल ओएस मौजूद है, ठीक है। अच्छा, अब जब आगे बात करते हैं डॉकर्स की, मोर मोर इंपॉर्टेंट डॉकर्स क्या है? आपको Containers के अंदर इमेज इंस्टॉल करना है या आपने Containers के अंदर कोई भी एप्लीकेशन रन करनी है।
ठीक है, आई I S run करना है या कुछ भी रन करना है, कोई इन्वायरमेंट रन करना है, कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है, तो you need to have a Docker. Docker क्या है? डॉकर एक रिपोजिटरी है जो कि तमाम चीज़ों को अपने अंदर मौजूद रखती है और जिसके ज़रिए हम इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। Docker is a collection of open source tool होते हैं इसके अंदर, ठीक है, क्लाउड बेस भी होते हैं, जो कि कॉमन हमें जो सेंट्रलाइज पैकेजिंग एनवायरनमेंट इन्वायर करते हैं, जो कि हम सॉफ्टवेयर की डेवलपमेंट, उसकी इंस्टॉलेशन, उसकी कंप्लीट टेस्टिंग, उसके रन, उसके रन टाइम को देखते हुए, उसकी लाइब्रेरीज को देखते हुए, तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम उसको इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। Window Server दो हज़ार बारह के अंदर, ठीक है, आपको डॉकर सेपरेटली इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले Containers का फीचर इंस्टॉल करना पड़ेगा, फिर आपको डॉकर इंस्टॉल करना पड़ेगा, then you will be able to create a separate like I I S service हम कर रहे हैं आज, तो हम आई I S का एक पूरा सर्वर इंस्टॉल करेंगे सेपरेटली उस कंटेनर के अंदर और एक ही ओ एस के अंदर मौजूद रहते हुए, ठीक है। अच्छा, एक और इमेज है, ये देख लें कि देखें आपके पास नीचे इंफ्रास्ट्रक्चर सेम है, सर्वर दो हज़ार सोलह इंस्टॉल है और आपके इस साइड पे डॉकर इंजन हुआ हुआ है। डॉकर इंजन मतलब जो भी हम अभी इंस्टॉल करेंगे, और इसके ऊपर दो ऐप आइसोलेटेड तरीके से चल रही हैं। एक इसका ये एनवायरनमेंट है, दूसरा अगर हाइपर we की हम बात करें तो हाइपर we के अंदर हमें एक लाइनक्स कर्नल इंस्टॉल करना पड़ता है, उसके ऊपर हम डॉकर इंस्टॉल करते हैं और उसके ऊपर एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं। ये दो इसके मॉडल हैं जो कि हमने बात की थी कि विंडोज सर्वर और Hyper V based. Windows server करना चाहें तो आप इसको फॉलो करेंगे, हाइपर we करना चाहें तो हम इसको फॉलो करेंगे। मोस्ट कॉमनली यूज होता है विंडोज सर्वर का, क्योंकि ये डॉकर बना ही इसलिए गया है ताकि हमें वी एम की ज़रूरत ही ना पड़े, हम लोकल पे ही काम करें, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपनी लैब की तरफ और सबसे पहले इंस्टॉलेशन देखते हैं इसकी और फिर देखते हैं कि हम इसको कैसे आई I S install करते हैं और बाकी चीज़ें। ओके गाइज, अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी लैब। अच्छा, लैब में सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं। अच्छा, आपको एक ये जो है माइक्रोसॉफ्ट कंटेनर वर्जन कंपैटिबिलिटी, इसको ज़रा ज़रूर रीड कर लें। गूगल पे आप ये लिखेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा, यू आर एल भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसके अंदर क्या है कि ये आपको बताता है कि अगर आपके पास विंडोज़ का वर्जन जो इंस्टॉल्ड है, फॉर एग्जांपल आपके पास अगर विंडोज़ टेन का version one eight zero nine build one double seven six three installed है, तो इसके अंदर डॉकर या जो Containers हैं वो not supported हैं, ठीक है। Same goes for Windows two thousand nineteen के इस वर्जन के साथ नहीं है। तो इस तरह आप कंपैटिबिलिटी देख सकते हैं। जिनके साथ है वो आगे बिल्ड नंबर लिखे हुए हैं, only supported Hyper V isolation, मतलब कि ये हाइपर we का रोल जो है या जो वो चीज़ है उसको इंस्टॉल करेगा, रोल को, फीचर को, और उसकी आइसोलेशन में आपको डॉकर या कंटेनर बना के देगा, ठीक है। और ये चीज़ आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा, अपनी विंडोज़ के वर्जन चेक कर लीजिएगा, उसके बाद ही आपने लैब को इंस्टॉलेशन स्टार्ट करनी है, क्योंकि ये ना हो कि आप ये चीज़ को वेरीफाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर शुरू कर देंगे तो इंस्टॉलेशन या तो आपकी होगी नहीं, या उसमें एरर्स आएंगे या मसले मसाइल आएंगे, ठीक है।
अच्छा, अब हम चलते हैं अपनी वीएम के ऊपर, ठीक है। वीएम मैं अभी अपनी चूज़ कर रहा हूँ विंडोज़ टेन, जो कि मेरे पास विंडोज़ टेन की एक क्लाइंट मशीन है, क्योंकि डॉकर्स का मेन मकसद तो यही है कि आप इसको क्लाइंट साइड पे जो है उस चीज़ को इंस्टॉल करके क्लाइंट को, जो हमारा डेवलपर है, हम उसको विंडोज़ टेन के ऊपर दिखा दूँ, क्योंकि ठीक है, ओके। तो सबसे पहली चीज़ हमें ऐड क्या है, मेरा सिस्टम भी मैं ख्याल में थोड़ा हैंग हो गया है, तब तक नॉर्मल इमेज या उस तरह की वो चीज़ें इंस्टॉल कर देगा, लेकिन वो हम डॉकर का नाम देते हैं, ठीक है। आप वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेते हैं और आपकी जो क्या कहते हैं इंस्टॉलेशन है वो आपकी वहीं से कंटिन्यू हो जाती है, ठीक है। अच्छा, मैं आपको ये खोल के दिखा दूं, मेरे पास ये डॉकर फॉर विंडोज़ इंस्टॉलर मैंने इंटरनेट से डाउनलोड किया हुआ है। आप Docker for Windows installer Google पे सर्च करेंगे तो आपको इसकी एप्लीकेशंस अवेलेबल हो जाएगी। Website पे पॉसिबली आपको अकाउंट पर क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट क्रिएट ना भी करें तो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, अकाउंट क्रिएट कर कर भी लें तो भी फ़ायदा है। इन दोनों में फ़र्क क्या है, अगर आप अकाउंट क्रिएट नहीं करते तो आपको डॉकर की जो पब्लिक लाइब्रेरी है जहां इसके डिफरेंट ओ एस पड़े हुए हैं उन तक रसाई, उन तक एक्सेस आपकी नहीं होगी। और अगर आप इसको कंटेनर को के ऊपर अपना अकाउंट बना लेते हैं तो वो इमेजेस जो कि आम पब्लिक के लिए नहीं भी हैं, जो कि सिर्फ रजिस्टर्ड यूज़र के लिए हैं, आप उसको भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फ़र्क है। मैं अभी अकाउंट नहीं बनाया मैंने और मैं वैसे ही इसको यूज़ करूँगा, ठीक है। और अभी हम क्या करते हैं, अभी मैंने इसको रन किया है विंडोज़ कंटेनर को। मैं प्रोसेस में चेक कर लेता हूँ कि ये बैकग्राउंड में रन हो रहा है कि नहीं, क्योंकि it will take some time, ठीक है। सारी जो लैब है ये ये कोई पाँच दस मिनट की लैब नहीं है, इट, मतलब मेरे पॉसिबली इस पे आवर्स इन्वेस्ट हुए हैं, क्योंकि आ, पहली बात तो ये कि आपको इंटरनेट पे कहीं भी इतनी क्लीन इंस्टॉलेशन नहीं मिलेगी जितनी मैं आपको इस लैब में दिखा रहा हूँ। आपको इंटरनेट पे हमेशा सेग्रीगेटेड, कोई एक कमांड कहाँ से मिल रही है, दूसरी कमांड कहाँ से मिल रही है, ठीक है, उन सब चीज़ों को फिर बाइंड करना है बहुत मुश्किल है। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा, बहुत ईजी है, ठीक है, मैंने इसको बहुत ईजी किया है। लेकिन अगर आप वैसे इसको सर्च करने जाएँ तो प्रॉब्लम हुआ था, मैंने दो दिन लगाए हैं इसके ऊपर सिर्फ इसकी इंस्टॉलेशन पे कि यार एक्चुअली इसकी इंस्टॉलेशन प्रोसेस कैसे करेगी, और मुझे अपने विंडोज़ के बिल्ड नंबर मैच करने में बड़ा मसला हुआ कि मैं कौन सी ओ एस यूज़ करूं। तो I would recommend कि आप माइक्रोसॉफ्ट की Website से जो लेटेस्ट ओ एस हैं, ठीक है, ऑफिशियल Website से उसको डाउनलोड करें, ठीक है, और फिर उसके साथ आप इसका काम शुरू करें, ठीक है। अच्छा, मैं अभी आपको प्रोसेस दिखा देता हूँ। ओके, तो ये स्टार्ट हो चुका है डॉकर की इंस्टॉलेशन। मैंने डबल क्लिक किया है, अभी ये डाउनलोड करेगा कुछ इसके डिपेंडेंसी जो पैकेजेस हैं। उसके बाद सिंपल इसको मैंने इसको इंस्टॉल करना है। <clears throat> एक चीज़ ध्यान में रखें कि इसको यूज़ करने के लिए डॉकर को ये आपके सिस्टम के अंदर, इस मेरे विंडोज़ टेन की मशीन के अंदर हाइपर we का जो फीचर है उसको इनेबल करेगा, ठीक है। हम क्योंकि आपको पता है कि आप विंडोज़ टेन के अंदर भी हाइपर we use कर सकते हैं, ठीक है। लाजमी नहीं है सर्वर दो हज़ार सोलह ही हो आपके पास, विंडोज़ टेन अगर इंटरप्राइज है तो लिमिटेशन कुछ है, लेकिन आप उसको उसमें यूज़ कर सकते हैं। तो अभी जब ये करेगा तो इसने बैकग्राउंड पे या हमसे रिक्वायर करेगा कि आपने हाइपर we भी इंस्टॉल करना है, ठीक है। अच्छा, इसके लिए एक चीज़ बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता चलूँ हाइपर we के लिए कि जब आप इसको करेंगे तो ऑब्वियसली आप वीएमवेयर वर्कस्टेशन पे काम कर रहे होंगे, उसके अंदर आपने एक वीएम बनाई होगी, ठीक है, और उसको हासिल करते हुए, उसको यूज़ करते हुए आप अपनी जो ये लैब है उसको परफॉर्म करेंगे अगर आप लैब कर रहे हैं तो। अच्छा, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी वीएम के अंदर, ठीक है, उसके जो इसकी जो वीएम की वर्चुअलाइजेशन है, ठीक है, उसको इनेबल करना पड़ेगा। उसके लिए आपको प्रोसेसर अपने पे क्लिक करके यहाँ जो तीन ऑप्शंस हैं इनको चेक करना पड़ेगा, अगर आपकी उससे नहीं चलती, ठीक है, और अगर वैसे ही चल जाती है तो that's good, अगर प्रॉब्लम आती है तो आपको इन ऑप्शंस को अपने हिसाब से इनेबल करना पड़ेगा, ठीक है। अभी ये कह रहा है इंस्टॉलेशन एड शॉर्टकट, ओके, मैं इसको ओके कर रहा हूँ। तो ये देखें कुछ इंटरनेट इसको रिक्वायर्ड होगा लाजमी, और ये कुछ फाइल्स हैं, ये कुछ कर रहा है, ठीक है, इंस्टॉल कर रहा है। तो अभी मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ, जैसे ही ये इंस्टॉल होता है वापस आता है और हाइपर we पे जाता है, फिर हम इसको यहीं से कंटिन्यू करते हैं। ओके, तो अभी हमें इसे क्लोज और लॉग आउट करना है और फिर हम लॉग बैक इन करेंगे। तो ये रिस्टार्ट होके आ गया है। मैंने इसका थोड़ा सा वीएमवेयर टूल्स वगैरह इंस्टॉल कर ली हैं, इसके ऊपर चीज़ें वगैरह इंस्टॉल कर ली हैं, ठीक है। अच्छा, ये देखें आप इस पे अपने डॉकर पे जाएं, इस पे राइट क्लिक करें तो अगर आप विंडोज़ कंटेनर पे स्विच हैं तो यहाँ आप स्विच टू लाइनक्स कंटेनर्स आ रहा होगा, जो कि हम नहीं कर रहे हैं, हमने विंडोज़ पे ही काम करना है। Docker is running, everything is good, let's start the process. आप स्टार्ट पे क्लिक करें, पावर शेल ओपन करें सबसे पहले, ठीक है। पावर शेल के अंदर ही हम काम करेंगे ज़्यादा इसका, और प्लस एक मिनट, प्लस अगर आप यहाँ देखें तो आपके पास हाइपर we का जो सॉफ्टवेयर सॉरी जो इंस्टेंस है वो भी इंस्टॉल हो चुका है बैकग्राउंड पे, क्योंकि ये हाइपर we को ही यूज़ करता है अपने बैकवर्ड प्रोसेस में, बैकग्राउंड प्रोसेस में। अच्छा, जब अच्छा हाइपर we का ये लॉन्च हो गया इंस्टेंस, आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आपके यहाँ आपके पास हाइपर we manager आपके पास इधर आ रहा है। अभी इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ क्योंकि अभी हमें मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इस पे काम नहीं करना, हमने सारा काम इस पे करना है। इसके अंदर आपको नज़र आ रहा होगा मोबी लाइनक्स वी एम, ये वो वी एम है जो कि ये as a container host on करेगा और इस वी एम पे काम करेगा, ठीक है, बैकग्राउंड प्रोसेस में कमांड्स के जरिए। अभी इसको मिनिमाइज करता हूँ, मैं कमांड पे जाता हूँ। सबसे पहले चेक करते हैं हमारा डॉकर का वर्जन कौन सा है। डॉकर वर्जन क्लिक करें तो ये आपको बता रहा है कि आपके पास इस टाइम डॉकर का वर्जन कौन सा है, ठीक है, कौन सा वर्जन इंस्टॉल्ड है। कुछ बेसिक कमांड है, आप डॉकर का सर्विसेज देख सकते हैं, गेट डॉकर, ठीक है, सर्विस, ठीक है, ओहो गेट सर्विस शायद डॉकर आना था, गेट सर्विस डॉकर। तो ये इस टाइम आपको आपकी डॉकर की जो सर्विस है उसका स्टेटस बता देगा कि आया रनिंग में है या स्टॉप है, जो भी है। सो एवरीथिंग लुक्स गुड। हमने डॉकर का सिंपल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है अब तक, हाइपर we हमने इनेबल किया है, हमने स्विच टू विंडोज कंटेनर किया है। अब हम कमांड लाइन पे आ गए हैं, डॉकर का वर्जन चेक करना है किया। अब सबसे पहले हमने क्या काम करना है, हमने माइक्रोसॉफ्ट जो डॉकर की जो इमेजेस हैं, क्योंकि डॉकर जब भी इंस्टॉल होता है ये इमेज इंस्टॉल करता है, क्योंकि आपको जैसे मैं बता चुका हूँ कि ये एक बेस ओएस को यूज़ करता हुआ एक इमेज क्रिएट करता है, ठीक है। उस इमेज के ऊपर ये आपका एक सेपरेट इंस्टेंस बनाता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डॉकर की कमांड जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है हमारे इस केस में, डॉकर की कमांड, ठीक है, और डॉकर की कमांड के बाद docker search, ठीक है, और माइक्रोसॉफ्ट। docker search microsoft अगर हम करेंगे तो ये माइक्रोसॉफ्ट की उस Website पे जाएगा और देखेगा कि माइक्रोसॉफ्ट जिसके स्टार्ट में है उस नाम से कौन कौन सी मेरे पास वीएम्स वहाँ पड़ी हुई हैं। वो कह रहा है डॉट नेट है, एस क्यू एल सर्वर लाइनक्स है, ए एस पी है, सर्वर कोर है, नैनो सर्वर पड़ा हुआ है, आई I S पड़ा हुआ है, ठीक है, official nano server base image, Microsoft S Q L server developer, ये डिस्क्रिप्शन है इसकी, ठीक है। अच्छा, इसके लिए जो हमारे लैब में करेंगे, मैं दो इमेजेस डाउनलोड कर रहा हूँ, ठीक है। डाउनलोड करने के लिए क्या है, आप देखें डॉकर पुल, ठीक है, डॉकर पुल का मतलब है कि आपने डाउनलोड करनी है, और मैं अभी डाउनलोड कर रहा हूँ क्या कहते हैं उसे, Microsoft I I S, Microsoft slash I I S, ठीक है। Microsoft slash I I S अगर मैं करूंगा तो ये मेरी जो इमेज है वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी यूजिंग लेटेस्ट टैग और तमाम कमांड्स के साथ ये हो जाएगी। और अब ये इंस्टेंस अपना क्रिएट कर लेगा। तो अभी क्योंकि आ, मैं क्या कहता हूँ, जो मेरे, क्योंकि मैंने अभी इससे पहले ये जो इमेजेस वगैरह ये डाउनलोड कर ली थी सेम कमांड से, docker pull Microsoft I I S, और एक और आपने इमेज डाउनलोड करनी है जिसका नाम है डॉकर। ये आपकी आई I S वाली जो होगी उसके अंदर बिल्ट इन आपका वेब सर्वर इंस्टॉल हुआ होगा। एक हमने करनी है डॉकर पुल, ठीक है, हमने नैनो सर्वर जो सर्वर कोर इमेज है हमने वो डाउनलोड करनी है। तो उसकी क्या है, M C R dot Microsoft, ठीक है, slash Windows slash server core colon, ये इसका मैं अब टैग दे रहा हूँ L T S L T S C L T S C two thousand nineteen, ये मैं इसका टैग दे रहा हूँ। तो ये इमेज भी मेरी डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। कमांड्स जो इसकी हैं, ये दोनों इमेजेस मैंने डाउनलोड करनी है, ठीक है। कमांड्स जो इसकी हैं वो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, जो कि मैंने कुछ इकट्ठी की हुई हैं, और मैं आपको यहाँ से आ, एडमिन को कहूँगा कि वो आज आप लेक्चर पोस्ट करें तो आपको वो कमांड्स भी दिखा दें या दे दें आपको कमांड्स, क्योंकि it's it's very important. क्योंकि हम विंडोज़ टेन पे हैं तो विंडोज़ टेन में देखें हमने डॉकर सबसे पहले इंस्टॉल किया है, सर्च माइक्रोसॉफ्ट किया है, ये इमेज की है डॉकर पुल, और अभी हम ये कमांड डॉकर सॉरी क्या कहते हैं उसको डॉकर पुल ये करना चाह रहे हैं। अगर मैं ये इसी तरह यहाँ से कॉपी पेस्ट करके ताकि आपके सामने कि मैं कुछ चेंज नहीं कर रहा कमांड में करूँ तो ये मेरी इमेज को भी डाउनलोड करना चलेगा, pulling from Windows server core, ठीक है। लेकिन अभी क्योंकि ये डाउनलोडेड है मेरे पास तो इसलिए इसका एरर दे देगा। अब सपोज क्योंकि अच्छा इस इमेजेस डाउनलोड होना कोई पाँच दस मिनट का काम नहीं है, आपके इंटरनेट कनेक्शन पे डिपेंड करता है। ये कुछ जीबीज की होती हैं, like some images are four G B, some are seven, some are ten, depend करता है। तो उतना टाइम लेगी ये आपकी प्रॉपर इमेज को पुल करने में, डाउनलोड करने में, टाइम टेकिंग काम है, ठीक है। और लैब में मेरे पास हमारे पास इतना टाइम होता नहीं है, ताकि इसलिए मैंने इसकी वीडियो को पॉज करके ये इमेजेस पुल कर ली थी और फिर मैंने लैब स्टार्ट की ताकि हमें कहीं वीडियो को पॉज करके वेट ना करना पड़े। ओके, तो डॉकर स्लैश इमेजेस लिखेंगे तो ये आपकी लोकल रिपोजिटरी है, ठीक है। इसके अंदर ये दिखा रहा है कि लोकल रिपोजिटरी के अंदर दो इमेजेस आपके पास पड़ी हुई हैं, एक माइक्रोसॉफ्ट आई I S जिसका साइज है four point nine two G B और एक है M C R server core latest tag के साथ five point three nine G B के साथ, ठीक है। अच्छा, इसको मैं थोड़ा सा ना यहाँ ले जाता हूँ ताकि आपको नजर आए, ठीक है। अच्छा, ये दो इमेजेस आपके पास नजर आ रही हैं यहाँ, ठीक है, ये आपके पास लोकल पड़ी हुई हैं। अब इमेजेस आपके पास डाउनलोड हो गई हैं, अब आपने इसको रन करना है, ठीक है। अभी अगर मैं आपको दिखा सकूं तो आ, मेरा इस सिस्टम के ऊपर कुछ भी रन नहीं कर रहा, आई I S run नहीं कर रही मेरे सिस्टम के ऊपर। अगर मैं सी एम डी में जाऊं और आपको I P I P config करके दिखा दूं तो आप देख सकते हैं कि one nine two one six eight two three two one three zero इस मशीन का I P है और इस मशीन के ऊपर मेरे पास अभी कोई भी आई I S run नहीं कर रहा। हो गया आपका इमेजेस, आपने docker images चेक कर लिए, ठीक है। आपने कहा अच्छा ओके मेरे पास ये ये इमेजेस मौजूद हैं। अब आपने क्या करना है, आपने इमेज को रन करना है, ठीक है। <clears throat> Run करने के लिए कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग काम यहाँ तक था। आपने इमेजेस को पुल करना था, आपने डॉकर इंस्टॉल करना था, हाइपर we के साथ थोड़ी सी आपकी जंग होनी थी, वो हो चुकी है। अब now you are good to go. आपने सिंपल कमांड रन करनी है। सिंपल कमांड आपकी जो नेक्स्ट होगी वो होगी डॉकर रन। क्या अब मैं डॉकर को रन कर रहा हूँ, माइनस डी का स्विच लगाएंगे, माइनस पी का स्विच लगाएंगे, पी फॉर पोर्ट, और मैं पोर्ट एटी एटी के ऊपर अपना, अब यहाँ जो मैंने नाम देना है वो मैंने ये वाला नाम देना है, ये रिपोजिटरी वाला, तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ माइक्रोसॉफ्ट आई I S, ठीक है, और मैं इसको यहाँ से रन कर देता हूँ। लेकिन रन करने से पहले मैं आपको अगर दिखा सकूँ कि इसके अंदर अभी हमारे पास कोई चीज़ नहीं चल रही, ठीक है।
अच्छा, अभी मैं इसके ऊपर देखें एंटर कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये देखें थोड़ा चीज़ थोड़ा मतलब रन कर रहा है बैकग्राउंड प्रोसेस में। और अगर आप इसके जल्दी से हम आ, टास्क मैसेंजर खोल लें तो यहाँ आप देख सकेंगे कि प्रॉपर एक इमेज लॉन्च की है मैंने, ठीक है। और इमेज लॉन्च करने से मेरे सिस्टम पे लोड देखें कि मैं एक नया I I S server core run कर रहा हूं अपने एग्जिस्टिंग इन्वायरमेंट के अंदर, ठीक है। तो मेरी रैम में, सी पी यू में किसी जगह भी कोई मेजर डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। <clears throat> अच्छा, ये रन कर रहा है, it will take minute और टू, ठीक है, क्योंकि ये इमेजेस की बेस इमेजेस को माउंट करके उसको यूज़ करेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरी रैम थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, टू पॉइंट टू पे चली गई है, ठीक है, like three to four hundred M B इसने लिया है, ठीक है, इसके अभी तक प्रोसेस में। और अभी तक मेरे पास यहाँ कोई सक्सेस या कोई आ, मतलब आ, आ, वो नहीं आया, क्योंकि अभी तक ये इसको रन कर रहा है, ठीक है। तो ये मेरी रैम को यूटिलाइज कर रहा है टू पॉइंट थ्री पे, बिल्कुल थोड़ा सा माइनर सा तीन चार सौ एम बी I believe इसने एक्स्ट्रा यूज़ किया उसके लिए, ठीक है। तो अभी जैसे ही ये कमांड पे आ जाता है, it's mean our images has been run successfully. और हम फिर इसको नेक्स्ट देखेंगे कि हमारे पास जो दूसरा इमेज है हमारे पास, हमने उसको रन करना है, लेकिन उसके लिए हम अप्रोच थोड़ी सी अलग यूज़ करेंगे। इसके अंदर तो हमने ये किया है कि हमने proper images I I S को रन कर दिया है और अभी हम कुछ नहीं करेंगे। आप कमांड के ज़रिए डिफरेंट चीज़ें परफॉर्म कर सकते हैं। ऑब्वियसली आप इसकी Website से डिफरेंट टैग्स, मतलब हमेशा कमांड एक नहीं होती, हज़ारों में होती हैं, ठीक है। हज़ारों में तो हम आपको पढ़ा भी नहीं सकते, तो वो आपको खुद पढ़नी पड़ती है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, मुझे करना क्या है। आपको उस तरह के टैग्स अवेलेबल होते हैं कमांड्स के। अब जैसे देखें ये सिस्टम थर्टी टू पे वापस आ गया, it's mean two point four पे गया है और वन पॉइंट एट से टू पॉइंट फोर मतलब सिक्स हंड्रेड एम बी इसने लिया है मेरी रैम का। और इसने किया है, अगर मैं आपको मिनिमाइज़ करूं और मैं इस विंडोज़ के अपने बेस इमेज के I P पे जाता हूं तो देखें इसने आई I S का रोल जो एम्बेडेड इसके अंदर था वो इंस्टॉल कर दिया है और उसको मैं रन कर पा रहा हूं, ठीक है। अच्छा, ये तो थी आपकी पहली चीज़, ठीक है, कि आपने आई I S को रन कर लिया। दूसरी हमारे पास जो इमेज है वो है जी डॉकर, ठीक है, रन। दूसरी हमारे पास जो इमेज हमने उसको रन करना है, उसके लिए कमांड मैं आपको जो मैंने मतलब दी है वो यहीं से देख लेते हैं, ठीक है। वो कमांड यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, और ठीक है। अच्छा, इसके अंदर अच्छा जो स्विच है, docker run normal I dash I T stand for internet mode, ठीक है, इंटरेक्टेड मोड, ताकि मैं इससे इंटरेक्ट भी कर सकूं, मैं इस विंडोज के अंदर जो कि मैं अभी रन करने जा रहा हूं इसके अंदर कुछ चेंजेस कर सकूं, इसको एक्सेस कर सकूं, और cmd मुझे ओपन कर दे इसका, जब ये लॉन्च हो जाए। M C R Microsoft ये वही चीज़ है जो यहाँ से रिपोजिटरी का नेम है, प्लस मैंने टैग लगाया है क्योंकि डिफ़ॉल्ट ये लेटेस्ट टैग यूज़ करता है। तो अगर मैं टैग नहीं लगाऊंगा, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ टैग नहीं लगाता तो it will say कि लोकली आपके पास लेटेस्ट टैग वाली कोई इमेज नहीं है, और he is right कि लेटेस्ट टैग वाली कोई इमेज नहीं है, लेकिन मतलब उसे तो नहीं पता कि इसका टैग डिफरेंट है, टैग इसका L T S C two thousand nineteen है। तो मैं ये करता हूँ, इसको रन करता हूँ। अब जब ये रन होगा it will take my RAM bit higher, थोड़ी सी रैम को ऊपर लेके जाएगा, टू पॉइंट थ्री से देखें थोड़ा सा चेंज किया है इसने, और इसके बाद ये मेरे पास कमांड लाइन इसका ओपन कर देगा, ठीक है। तो मैं अभी वीडियो को पॉज करता हूँ क्योंकि एक दो मिनट लेगा ये, और मेरे पास मेरा cmd ओपन हो जाएगा मेरे नए इंस्टेंस के अंदर। ओके, तो देखें मेरी रैम टू पॉइंट सेवन पे जा चुकी है और मेरे पास एक नई विंडो कमांड लाइन की ओपन हो चुकी है। अब ये विंडो है कि एक्चुअली अगर मैं देखूं तो ये एक मेरा प्रॉपर होस्ट नेम अगर मैं लिखूं तो आपको एक अजीबो गरीब सा होस्ट नेम नजर आएगा। ये एक्चुअली अभी मैं कंटेनर के अंदर हूं, ठीक है। कंटेनर की डायरेक्टरी मैं यहाँ से देख सकता हूँ, डायरेक्टरी से इसके अंदर क्या क्या है, ठीक है। उसी तरह इस तरह मेरे पास सी के अंदर पड़ी हुई है नॉर्मल विंडो के अंदर, इसके अंदर भी डायरेक्टरी है। टास्क लिस्ट लिस्ट देख सकता हूँ कि मैं कौन कौन से टास्क रन कर रहे हैं। बेस ओएस पे मेरे जो टास्क हैं वो इससे थोड़े से मैच करेंगे लेकिन बहुत कम होंगे। यहाँ आप देखें टास्क लिस्ट क्या है और यहाँ आप देखें टास्क लिस्ट क्या है। अगर मैं आपको कोशिश करता हूँ कि लोकल बेस ओएस के टास्क लिस्ट भी दिखा सकूँ ताकि आपको पता चल जाए कि कितना फ़र्क है इसके अंदर। अब देखें यहाँ देखें टास्क लिस्ट जो मैंने रन की है अपने बेस ओएस पे वो कितने हैं, ठीक है। Idle process, system resources, blah blah, जिनकी मुझे ज़रूरत भी नहीं है, वीएम ये वो। लेकिन यहाँ मेरे कंटेनर के अंदर टास्क बहुत थोड़े हैं क्योंकि ये लिमिटेड होता है। बेस ओएस के टास्क जो ऑलरेडी होते हैं उनको ही शेयर करता है, ये अपने टास्क जनरेट नहीं करता। अपने टास्क सिर्फ वही जनरेट करता है जिसकी इसको ज़रूरत होती है, ठीक है। बाकी ये टास्क जितने भी हैं इसके उनको जनरेट नहीं करता, ठीक है। प्रोसेस में आप देख सकते हैं डिफरेंट प्रोसेस चल रहे हैं, इसके अंदर बहुत छोटे से प्रोसेस हैं। अब इसके अंदर आप उसी तरह काम कर सकते हैं, आप आईपी कॉन्फ़िग करें, आपको ये अंदर वाले कंटेनर का आईपी क्या है one seven two two four one one two और ये है। अगर मैं इसको पिंग करूं यहाँ से अपने बेस ओएस से तो it will be pingable, ठीक है। तो ये यहाँ से पिंग हो जाएगा, ठीक है। आपके पास एक अलग वीएम चल गई, इसके अंदर आपने आईआईएस रन कर लिया। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसके साथ कितना खेलते हैं, जितना खेलेंगे आपको उतनी प्रैक्टिस होगी इसके अंदर। अब आप इसके अंदर और चीज़ें मतलब देख सकते हैं कि आईआईएस के ऊपर और काम कर सकते हैं, डिफरेंट स्विच यूज़ कर सकते हैं, अपना सिनेरियो बना सकते हैं। लेकिन एटलीस्ट अब आपको आइडिया हो गया कि अगर आपके पास विंडोज़ टेन मौजूद है तो आपने उसके अंदर कैसे करना है, ठीक है। अच्छा, अब फॉर एग्जाम्पल मैंने इस कंटेनर से आउट होना है, ठीक है, मुझे मतलब कंटेनर को शट डाउन करना है इस वाले को, तो मैं सिंपल exit लिखूंगा तो मेरी रैम भी नीचे आ जाएगी और ये कंटेनर भी मेरे exit हो जाएंगे, ठीक है।
अच्छा, अब इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद देखें टू पॉइंट टू पे मेरी रैम आ गई है डायरेक्ट नीचे। अब इसके बाद हमने क्या करना है, मैं चाह रहा हूं कि आपको विंडोज सर्वर का भी बता दूं। ये तो था हमारा विंडोज़ टेन का प्रोसेस, विंडोज सर्वर का थोड़ा मैनुअल प्रोसेस है, हम उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। ये जो काम है इमेजेस रन करने वाला, ये हम स्किप कर देंगे, लेकिन उसके अंदर आपको एटलीस्ट मैं यहाँ तक पहुँचा दूंगा कि आपकी जो नेक्स्ट कमांड होगी वो डॉकर रन होगी, ठीक है। अच्छा चलें हम इसको शट डाउन करते हैं अपनी इसको, और मैं अपना सर्वर ऑन करके वहां से वापस आता हूँ। ओके, तो हम विंडोज़ अपनी सर्वर दो हज़ार सोलह में आ चुके हैं। अब यहाँ भी हमने जो भी करना है, पहली बात तो ये है कि वो पावर शेल में करना है, तो PowerShell is integral part of this exercise. PowerShell open करेंगे और पावर शेल के बाद मैं वो कमांड्स की जो लिस्ट है मेरे पास वो ओपन करूँगा, क्योंकि इसमें थोड़ी सी क्रिटिकल कमांड्स हैं, मतलब मुश्किल कमांड्स हैं जो याद नहीं हो सकती, ठीक है। तो मैंने वो कमांड्स लिख ली थी डिफरेंट, थोड़े से रिसर्च करके माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से वो कमांड्स मैंने इकट्ठी की हुई हैं। तो I believe आपको थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, आप वो कमांड सिंपली आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी, आप वो कमांड्स को रन करें तो आपके इंस्टॉलेशन आपकी बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। सबसे पहले आपने करना है, आपने फीचर इंस्टॉल करना है। Make sure you have Windows container feature install in server two thousand sixteen, ठीक है। उसके लिए जो मैं आपको आ, क्या कहते हैं उसे कमांड है वो भी बता देता हूँ। जी you I based भी आप कर सकते हैं, डिपेंड करता है आप पे। कमांड बहुत सिंपल है, जैसे हम प्रीवियसली Containers करते रहे हैं, simple install dash Windows feature dash containers, ठीक है। अब I believe मैंने इसके अंदर की हुई है इंस्टॉल, जहां तक मुझे याद पड़ता है, क्योंकि मैंने आज इसको काफ़ी Windows D W S Windows feature containers, आप सिंपली कमांड रन करेंगे तो आपका जो विंडोज कंटेनर फीचर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। Succeed yes, restart no, install हो गया। वैसे ये रीस्टार्ट रिक्वायर है। अब इसके बाद, ठीक है, अब इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट कमांड्स हैं, वो मैं ज़रा अपनी ओपन कर लेता हूँ। अच्छा, इसके बाद जो कमांड्स हैं देखें, सबसे पहले सिंपल लिखा हुआ है आपने इंस्टॉल करना है इसको, उसके बाद आपने इन्वोक करना है वेब रिक्वेस्ट को इस एड्रेस से जाके, ठीक है, इस एड्रेस से जाके एक फाइल डाउनलोड करनी है जिसका नाम आपने डॉकर डॉट जिप रख देना है, ठीक है। इस फाइल को आप इस पे आप सिंपल राइट क्लिक करें, ओहो कॉपी नहीं हुआ, हम इसको सिंपल कॉपी करते हैं और यहाँ से मैं इसको चला देता हूँ कमांड को, ठीक है। ये कर रही है कि web request get dot docker पे जा रही है और उसकी जिप फाइल लेके आ रही है और जिप फाइल को आउट फाइल में टेम्परेरी फोल्डर के अंदर इस नेम से इस फाइल की लोकेशन पे उसको प्लेस कर रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वही प्रोसेस है जो हम वहाँ हमने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है डायरेक्ट, ठीक है। यहाँ हमने पहले कंटेनर का जो फीचर है वो इंस्टॉल करना है, तो it will take some time. तो ये इंस्टॉल होगा, मतलब उसको उस रिक्वेस्ट से जाके जो कि हमने सॉफ्टवेयर से एक्सेस किया है वो यहाँ से उसको जाके एक्सेस से एक्सेस कर लेगा। और फिर उसके बाद जब ये हो जाएगा तो ये वही सॉफ्टवेयर है, उसके बाद हम नेक्स्ट कमांड इसकी चलाएंगे। ओके, तो ये ऐसे हो गया। अभी मेरे पास इंस्टॉल ये आ, जो कमांड चलाई थी, हमने नेक्स्ट कमांड चलानी है Expand-Archive, जो कि हमने अभी आर्काइव डाउनलोड की है उसको एक्सपेंड करके प्रोग्राम फाइल्स में कॉपी कर दे, ठीक है। तो ये प्रोग्राम फाइल्स की उस लोकेशन में एक्सपेंड करके उस आर्काइव को वहाँ ओपन कर देगा, ठीक है। अब उसके बाद हमने पाथ ऐड करना है कि सी प्रोग्राम फाइल्स डॉकर, ये पाथ हम अपने सिस्टम इंफॉर्मेशन में ऐड कर रहे हैं ताकि हम इसके ज़रिए जब भी हम डॉकर लिखें तो ये कमांड को उसको रीड करें। इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट में हम इसकी जो लोकेशन है, सॉरी, उसको ऐड करेंगे, लोकेशन को ऐड करेंगे ताकि हमारी जो आपको याद होगा सिस्टम इंफॉर्मेशन के अंदर एक रिक्वायरमेंट होती है जो कि कोई भी जब हम कमांड चलाते हैं मतलब लाइक इंस्टॉल, तो ये इंस्टॉल कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज होना चाहिए ना। तो इसी तरह जैसे हम डॉकर की कमांड चलाया करेंगे तो डॉकर कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज होना चाहिए, तो ये हम उसको रिकॉग्नाइज करा रहे हैं। इसको करवाने के बाद हम डॉकर की रजिस्टर करेंगे इसकी सर्विस सर्विस को, ठीक है। हम लिखेंगे docker double back register dash service, Docker की सर्विस को रजिस्टर करेंगे। फिर उसके बाद हम डॉकर की सर्विस का स्टेटस ले सकते हैं और उसके बाद हम सर्विस को स्टार्ट कर सकते हैं। अभी देखें आपके पास स्टॉप है तो मैं यहाँ से आ, स्टार्ट कर सकता हूँ अब इसकी सर्विस को कमांड से, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि क्विकली हो जाए, ये लेक्चर बहुत लंबा हो गया हमारा। तो start dash service slash docker, once the service is start, ठीक है, जब आपकी सर्विस स्टार्ट हो जाएगी तो उसके बाद हमने क्या करना है, वेटिंग वेटिंग वेटिंग, ठीक है। जब सर्विस आपकी यहाँ स्टार्ट हो जाएगी तो फिर आप docker pull I I S और इन चीज़ों पे आप इसको uh, लेके जा सकते हैं। सिंपल पुल करें, ठीक है, आप आपके पास वही इंफॉर्मेशन आ जाएगी सारी जिसके ऊपर हम यहाँ से पहले ऑलरेडी काम कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ के बाद सर्विस के बाद यहाँ तक हमारा वही प्रोसेस था जो हमने विंडोज़ टेन के अंदर सारा प्रोसेस किया था, क्या कहते हैं उसे, सॉफ्टवेयर के ज़रिए, ठीक है। यहाँ हमने वही प्रोसेस मैनुअल किया है, ठीक है। अच्छा, ये सर्विस क्यों नहीं स्टार्ट हो रही, इसकी सिंपल रीज़न ये है कि मैंने इस मशीन के ऊपर अपने इस मशीन के ऊपर काफ़ी चीज़ें इंस्टॉल की हुई हैं। मैंने इससे पहले आइसोलेशन अपनी हाइपर we की भी की थी और उसके अलावा कुछ स्विचेस भी बनाए थे, ये वो चीज़ें क्रिएट की थी जिसकी वजह से ये इंस्टॉल नहीं हो रही। लेकिन ये टेस्टेड है, मैंने अपनी लैब एनवायरनमेंट में ये टेस्ट किया हुआ है। आप सिंपल इन कमांड्स पे रन करें और आपके पास ये तमाम सर्विस आपकी इसके ऊपर रन हो जाएगी। कोई मसला हो तो कमेंट बॉक्स ओपन है, आप उस पर लिख सकते हैं, मैं आपको आंसर दूंगा। लेकिन I am hundred and twenty percent sure कि ये आपकी ये सर्विसेज यहाँ तक रन हो जाएंगी। उसके बाद आप डॉक, डॉकर पुल करें, doctor docker pull I I S करेंगे तो आपकी आई I S की डाउनलोड हो जाएगी, दूसरी करेंगे दूसरी हो जाएगी। फिर उसके बाद आप इसको रन कर सकते हैं, आप इसको चला के देख सकते हैं। Now everything in your hand, ठीक है, ओके।
चलें, आ, मेरे ख्याल में लेक्चर बहुत लंबा हो गया है। हमने डॉकर पढ़ लिया, डिटेल में पढ़ा, डॉकर Containers, विंडोज़ टेन के बारे से पढ़ा हमने, फिर Windows Server दो हज़ार सोलह के बारे में पढ़ा, ठीक है। अच्छा, वर्जन के हवाले से मेक श्योर कर लें कि आपका जो वर्जन है वो क्या कहते हैं उसे आ, आ, सही हो, ठीक है, आ, क्या कहते हैं उसे आ, जो हमारा उसके मुताबिक है। इसकी कमांड थी गेट वार थी शायद, या वर्जन थी, हाँ वर्जन थी, वी ई आर लिखेंगे तो ये आपके पास वर्जन आ जाएगा। One four three nine three मेरा वर्जन है, ये सपोर्टेड है, ठीक है, Containers के लिए, तो इसलिए मैंने इस पे काम किया है। ओके गाइस, तो ये तो था हमारा Containers और डॉकर्स के ऊपर लेक्चर। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में हम डाटा पे जाएंगे, हम स्टोरेज पे जाएंगे, डाटा डुप्लीकेशन को देखेंगे। अब मेरे ख्याल में ज़्यादा मुश्किल नहीं है इसके आगे, क्योंकि यही मेन दो टॉपिक्स थे बड़े, नैनो सर्वर और Containers, जो कि हमने लैब के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर किए हैं, जो कि आजकल मार्केट में बहुत इन है। तो नेक्स्ट लेक्चर तक अपना ख्याल रखें, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।